नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग टिग्नोमेटिक रेसियो से रिलेटिड प्रूफ वाले कोस्टन को सॉल करेंगे इस वीडियो में हम लोग टोटल दस कोस्टन सॉल करेंगे जो की रेशनलाजीशन पे बेज़ रूँगे मैंने पिछले वीडियो में दस प्रूफ वाले कोशन अल्रेडी करा रखे हैं जिसका लिंग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है आप चाहें तो उस वीडियो को भी जाकर देख सकते हैं और साथ में ही मैंने टिग्नोमेटिक रेशियोस चेप्टर के उपर एक प्लेइलिस्ट भी बना रखी है जिसमें मैंने टिग्नोमेटिक रेशियोस रिलेटेड हर एक टॉपिक और कुशन को सॉल्ब कराया है अब चाहें तो उस playlist को भी जाकर देख सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं तो पहले question में हमें proof करना है कि root of 1-sin theta divided by 1 plus sin theta equal होगा sec theta minus 10 theta के तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं पहले LHS ले लेते हैं तो LHS क्या है हमारा root over 1-sin theta divided by 1 plus sin theta क्योंकि हमें LHS में कहीं भी root नहीं दिख रहा है तो पहले हमें root को किसी तरह के से हटाना होगा तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं इस root के अंदर ही 1-sin theta से उपर नीचे multiply करते हैं अब कैसे पता चला मुझे 1-sin theta से multiply करना है तो जो भी denominator में दिया रहा है जैसे यहाँ पे 1-sin theta दिया है तो हम लोग इसका ultra लिखेंगे याने लिखेंगे 1-sin theta that is plus के जगा हम लोग बस minus लगा देंगे अब ऐसा करने का फायदा देखिएगा क्या होता है उपर क्या हो जागा 1-sin theta multiply by 1-sin theta तो का जाएगा 1-sin theta का whole square divided by नीचे रहिए 1-sin theta that is a plus b a minus b तो a plus b और a minus b का formula क्या होता है a square minus b square a square मतलब 1 का square फिर बीच में minus b square मतलब sin theta का square तो sin theta के square करने के आएगा sin square theta तो उपर तो 1-sin theta का whole square ही रहेगा लेकिन नीचे देखिए 1 का square क्या होता है 1 ही होता है 1-sin square theta हम लोग जानते है cos square theta के equal होता है इसके जगे हम लोग cos square theta लिख देंगे अब देखिए root अपना काम करेगा root क्या करेगा cos theta बाहर निकाल देगा क्योंकि ये whole square है उसी तरीके से denominator में cos square theta है यानि 2 cos theta है तो वो क्या करेगा root 1 cos theta को बाहर भिलतेगा यानि हमारे पास finally मिलेगा 1-sin theta divided by cos theta अब हम लोग क्या करेंगे इससे separate करेंगे कैसे separate करते हैं मैंने पिछले वीडियो में भी बता रखा था पहले हम लोग इस 1 के पास cos theta को बेजते हैं क्या जागा 1 by cos theta ठीक फिर बीच में minus का sin फिर इस cos theta को sin theta के पास बेजेंगे क्या जागा sin theta by cos theta अब हमें पता है 1 by cos theta sec theta के equal होता है इसके जगा हम लोग sec theta लिख देंगे फिर बीच में minus sin theta by cos theta हम लोग जानते हैं 10 theta होता है तो हम लोग 10 theta लिख देंगे अभ्यान से देखिए यही हमारा RHS है यानि हमारा proof complete हुआ hence proof तो second question में हमें proof करना है root over 1 plus cos theta divided by 1 minus cos theta equal होगा इस question को एक बाटर आई जरूत करें तो इस question को solve करने के लिए हम लोग फिर से LHS ले लेंगे तो LHS है हमारा 1 plus root over 1 plus cos theta divided by 1 minus cos theta हम लोग जानते हैं कि LHS RHS में कहीं भी root नहीं है तो हमें पहले इस root को हटाना होगा और root हटाने का तरीका क्या है उपर नीचे हम लोग 1 plus cos theta से multiply करेंगे ठीक मुझे कैसे मालूम 1 plus cos theta से करना है क्योंकि यहाँ पे minus दिया हुआ है तो हम लोग यहाँ पे plus लेंगे क्या हो जाएगा 1 plus cos theta multiply by 1 plus cos theta यह हो जाएगा 1 plus cos theta का whole square ठीक denominator में देखिए a minus b a plus b लिखा हुआ है तो हम लोग जानते है a minus b a plus b a square minus b square के equal होता है तो a square मतलब 1 का square फिर बीच में minus का साएग b square मतलब cos theta का square cos theta के square किसके equal होता है cos square theta के 1 का square क्या होता है 1 होता है अब हम लोग क्या करेंगे इस 1 minus cos square theta के जगा sin square theta लिख देंगे योगी एक फॉर्मुला है यह जागा 1 plus cos theta का whole square divided by 1 minus cos square theta के जगा हम लोग लिखेंगे sin square theta ठीक अब रूट अपना काम करेगा फिर से 1 plus cos theta का square में से 1 plus cos theta बाहर रख देगा और denominator में देखिए 2 sin theta है यह sin square theta है रूट क्या करेगा 1 sin theta को बाहर भेज देगा अब हम लोग क्या करेंगे इस fraction को separate कर देंगे separate करने का तरीका क्या है यह sin theta 1 के पास जाएगा क्या जाएगा 1 by sin theta ठीक फिर बीच में प्लस यह cos theta यह sin theta cos theta के पास जाएगा क्या जाएगा cos theta by sin theta 1 by sin theta क्या हता है cos theta फिर बीच में प्लस cos theta by sin theta क्या हता है cos theta अग्यान से देखिए यही हमारा RHS है यानि हमारा proof complete हुआ तो third question में हमें proof करना है कि sec theta minus 10 theta divided by sec theta plus 10 theta equal होगा 1 minus 2 sec theta 10 theta plus 2 10 square theta के ठीक तो हम लोग फिर से LHS ले लेंगे LHS क्या है sec theta minus 10 theta divided by sec theta plus 10 theta तो हमें दिख रहा है कि हमें proof में कहीं भी denominator वाला term नहीं है यानि RHS में कहीं denominator नहीं है तो हमें पहले इस denominator का सफाय करना होगा अब देखिए सफाय करसे करेंगे उपर नीचे हम लोग sec theta minus 10 theta से multiply कर देंगे उपर भी करेंगे और नीचे भी अब मुझे कैसे मालूं sec theta minus 10 theta से multiply करना है यहाँ पर plus है यहाँ पर minus आएगा मैंने पिछले दो question में बताया था तो उपर क्या हो जाएगा sec theta minus 10 theta का whole square क्योंकि दोनों एक जैसे ही है whole divided by अब देखिए a plus b a minus b तो a plus b a minus b का formula हम जानते है a square minus b square होता है तो a square मतलब sec square theta पिर बेशन माइनस b square मतलब 10 square theta हम लोग जानते है sec square theta minus 10 square theta 1 के equal होता है इसलिए formula याद करना बहुत जरूरी है क्योंकि सारे formula की जोट कहीं न कहीं पड़ेगी ही हम लोग divided by क्या लिख देंगे 1 क्योंकि sec square theta minus 10 square theta 1 के equal होता है हम लोग जानते है नीचे 1 लिखने का कोई मतलब नहीं होता है तो इससे हम लोग हटा देंगे अब ध्यान से देखिए denominator वाल अटम गयाब हो चुका है अब हम लोग इस sec theta minus 10 theta का whole square open कर लेंगे यह a minus b का whole square है a minus b का whole square क्या होता है a square plus b square minus 2ab तो a square मतलब sec square theta फिर बीच में plus आता है b square मतलब 10 square theta फिर minus आता है 2ab 2ab मतलब 2 sec theta 10 theta ठीक अब हमारे proof में देखिए minus 2 sec theta 10 theta आ चुका है 10 square theta आ चुका है ठीक बस हमें 1 लाना है यानि इस sec square theta को हटाना पड़ेगा क्योंकि proof में कहीं sec square theta है ही नहीं हम लोग इस sec square theta के जगा लिख देंगे 1 plus 10 square theta क्योंकि हम लोग जानते है sec square theta equal होता है 1 plus 10 square theta के ठीक तो sec square theta के जगा में क्या लिख दिया 1 plus 10 square theta और ये plus 10 square theta as it is minus 2 sec theta 10 theta ये 1 as it is रहागा फिर बीच में plus 10 square theta plus 10 square theta क्या होता है 2 10 square theta ठीक फिर बीच में minus 2 sec theta 10 theta 2 sec theta 10 theta अब हम लोग इसे बस arrange कर देंगे कैसा arrange करेंगे 1 पहले लिखेंगे इस टम को पहले लिखेंगे कि जब 1 minus 2 sec theta 10 theta ठीक फिर प्लस 2 10 square theta को हम लोग आखरी में लिख देंगे द्यान से लेखिए ये हमारा RHS है यानि हमारा proof complete हुआ hence proved तो fourth question में हमें proof करना है कि 10A by 1 plus 1 minus cot A plus cot A by 1 minus 10A equal होगा 1 plus 10A plus cot A के तो हम लोग फिर से LHS ले लेंगे LHS क्या है 10A by 1 minus cot A plus cot A by 1 minus 10A तो हम लोग पहले क्या करेंगे इन्हें 2 fractions को इन 2 fractions को add करेंगे लेकिन उससे पहले इस cot A को हम लोग 10A में बदलेंगे ठीक तो cot A हम लोग जानते हैं 1 by 10A के equal होता है इसके जगा हम लोग लिख देंगे 1 by 10A फिर इस cot A के जगा हम लोग लिख देंगे 1 by 10A तो जगा 1 by 10A अब देखिए हमें इस fraction को पहले solve करना होगा तो कैसे करते हैं वही trick है जो मैंने पिछले वीडियो में बताए थी इस 10A को पहले इस 1 के नीचे हम लोग पहले एक और 1 लिख देंगे फिर इस 10A को इस 1 में multiply करेंगे तो क्या जाएगा 10A फिर इस 1 को इस 1 में multiply करेंगे तो क्या जाएगा minus 1 क्योंकि बीच में minus sign है ठीक और denominator लिखने के लिए इस 10A को हम लोग 1 में multiply कर देते हैं तो क्याएगा 10A जो बड़ा वाला divide का sign है वो ये है अब second वाले fraction में ये 10A नीचे चलाएगा ठीक तो क्या जाएगा 1 by 10A multiply by 1 minus 10A ठीक ज्यान से देखिए ये 10A नीचे आ गया है और इस वाले division में ये 10A उपर चला जाएगा क्योंकि बड़ा वाला division ये है ठीक ना कि ये तो हम लोग इसे उपर भेज देंगे तो क्या जाएगा 10 square A क्योंकि 10A multiply by 10A क्या होता है 10A square A whole divided by 10A minus 1 पिर बीच में plus 1 by 10A 1 minus 10A अब ध्यान से देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है 10A minus 1 लेकिन यहाँ पे लिखा हुआ है 1 minus 10A तो इस 10A minus 1 के जगा हम लोग 1 minus 10A लिखेंगे कैसे लिखेंगे इसको उल्टा लिख देंगे और जैसे ही उल्टा करेंगे minus फशायन आ जाता है यानि क्या जाएगा 1 minus 10A ठीक और यह minus दौड के उपर से जाएगा यह उपर जाएगा minus 10A स्कुएर है यह conversion आप लोग अच्छे से समझ लिजेगा अब ध्यान से देखिए यह वाला पार्ट इन दोनों ही फ्रेक्शन में सेम है यानि LCM इस बार पहले हम लोग ले लेंगे 1 minus 10A ठीक क्योंकि दो बार है तो एकी बार आएगा और यह 10A अकेला है तो इसको तो आना ही पड़ेगा ठीक जाएं से देखिएगा यह LCM मैंने लिया कैसे है क्योंकि यह term दो बार है इसको एकी बार लिखेंगे और यह अकेला है तो इसको मैंने लिख दिया है ठीक अब इस वाले fraction में 1 denominator में 10A नहीं है तो जो भी चीज नहीं रहती है उसे ही हम लोग उपर multiply कर देते है ठीक रट इस उपर में हम लोग multiply करेंगे 10A तो क्या जाएगा 10 फिर बीच में plus इस denominator में वो सब कुछ है जो इस denominator के पास है ठीक यहापर हम लोग 1 ही लिखे रहेंगे ठीक इसको हम लोग reverse order में लिख देते हैं जैसे लिखा हुआ माइनस 10QA प्लस 1 इसको हम लोग उल्टा करके लिख देते हैं 1 माइनस 10QA ठीक इस 1 के लिखे हम लोग चाहिए तो 1 का power 3 भी लिख सकते हैं ठीक तो यह देखिए A cube माइनस B cube के form में है ठीक तो आपको A cube माइनस B cube का formula यादी होगा वो होता है A माइनस B bracket में A square प्लस B square प्लस AB ठीक तो A माइनस B पहले लिखते हैं यादी 1- 10A ठीक फिर के लिखते हैं A square A square मतलब 1 का square 1 का square फिर बीच में plus B square B square मतलब 10A का square 10A का square क्या होगा 10 square A बीच में plus AB AB मतलब 1 और 10A आपस में multiply हो जाएगे तो 1 और 10A आपस में multiply होगे तो क्या होगा 10A हो जाएगा whole divided by अब क्या होगा ग्यान से देखिए ये 1-10A इस 1-10A से cancel हुई जाएगा ठीक तो क्या बचेगा हमारे पास 1 प्लस 10 स्क्वेर ए ठीक प्लस 10A divided by 10A अब हम लोग क्या करेंगे इस 10A को इन तीनों के ही पास ही बेज देंगे ठीक क्या हो जागा 1 by 10A फिर बीच में प्लस 10 स्क्वेर ए बाइ टैने फिर बीच में प्लस 10A बाइ टैने ये 10A बाइ टैने कड़ी आगा क्या हो जाएगा 1 ठीक 10 स्क्वेर ए डिवाइड़ बाइ टैने एक 10 कैंसल हो जाएगा यानि क्या बचेएगा सिर्फ 10A ठीक 1 by 10A क्या होता है कॉटे इसके जाएगा हम लोग कॉटे लिख देंगे जैन से देखिए प्रूफ हमारा आ चुका है 1, 1, 10A, 10A, कौटे, कौटे और तीनो ही प्लस में है यानि हमारा प्रूफ कंप्लीट हुआ क्योंकि यह LHS के इक्वल है Hence, proofed तो फिफ्थ कोश्चन में हमें प्रूफ करना है कि sin3A प्लस cos3A divided by sinA प्लस cosA प्लस sinA प्लस cosA इक्वल होगा 1 के तो फिर से हम लोग पहले LHS ले लेंगे LHS क्या है sin3A प्लस cos3A divided by sinA प्लस cosA प्लस sinA प्लस cosA तो हम लोग जानते हैं, a cube plus b cube का formula होता है, a plus b bracket में a square plus b square minus a b, ठीक, तो हम लोग इसके जगा लिखेंगे, a plus b, a क्या है, sin a, plus b क्या है, cos a, ठीक, तो a plus b हो गया, फिर एक bracket में, a square plus b square लिखते हैं, a square मतलब sin square a, फिर plus b square मतलब cos square a, ठीक, फिर minus लगाते हैं, a b लिखते हैं, a b मतलब क्या, sin a और cos a को multiply करेंगे, क्या जागा, sin a, cos a, whole divided by, बड़ा सा division, sin a, plus cos a, फिर, इस plus sin a, cos a को हम लोग यहाँ पर लिख देंगे, plus sin a, cos a, as it is, अब धिशान से देखिए, यह sin a, plus cos a, इस sin a, plus cos a, cancel होई आ रहा है, ठीक, और हम लोग जानते हैं, sin square a, plus cos square a, one होता है, यानि इसके जगा हम लोग चाहें, तो, one लिख सकते हैं, ठीक, इसके जगा हम लोग one लिख देंगे, ठीक, तो क्या जाएगा, one, minus sin a, cos a, ठीक, प्लस sin a, cos a, ज्यान से देखिए, इस sin square a, plus cos square a की जगा हमने, one लिख दिया है, क्योंकि यह formula होता है, ठीक, यह bracket open कर दीजे, अब जहां से दिखिए, यह minus sin a, cos है, और यहाँ पे, plus sin a, cos a, यह दोनों cancel हो जाएंगे, क्या बचेगा हमारे पास, सिर्फ one, ठीक, और यही है हमारा LHS है, इसलिए हमारा proof complete होता है, hence proved, तो sixth question में हमें, proof करना है, कि sin theta by one minus cos theta, equal होगा, cos a theta plus cos theta के, तो हम लोग फिर से LHS ले लेंगे, LHS क्या है, sin theta by one minus cos theta, अब हम लोग क्या करेंगे, उपर नीचे, one plus cos theta से multiply कर देंगे, उपर क्या हो जाएगा, sin theta multiply by one plus cos theta, ठीक, नीचे क्या हो जाएगा, a minus b, a plus b, a minus b, a plus b का formula हम लोग जानते हैं, a square minus b square होता है, a square मतलब one का square, बीच में minus b square मतलब cos theta का square, cos theta का square मतलब, cos square theta, ठीक, one square मतलब one होता है, अब यहाँ से देखिए, यहाँ लिखा हुआ है, one minus cos square theta, हम लोग जानते हैं, one minus cos square theta, sin square theta के equal होता है, क्या जाएगा, sin theta multiplied by one plus cos theta, whole divided by, one minus cos square theta के जाएगा क्या लिखेंगे, sin square theta, अब ध्याँ से देखिए, उपर एक sin theta है, यहाँ पे दो sin theta है, एक sin theta से, एक sin theta, cancel जाएगा, तो क्या बचेगा, one plus cos theta divided by sin theta, अब हम लोग क्या करेंगे, इस sin theta को one के पास भीजेंगे, तो क्या जाएगा, one by sin theta, फिर बीच में, plus, इस sin theta को cos theta के पास भीजेंगे, क्या जाएगा, cos theta by sin theta, अब बताइए, one by sin theta, cos theta के equal होता है, फिर बीच में, plus, cos theta by sin theta, यह, cot theta के equal होता है, ठीक, और यह, आर्चेस के equal है, इसलिए, हमारा proof complete हुआ, hence, proved, तो 7th question में, हमें proof करना है, कि, cos theta minus cot theta, equal होगा, sin theta divided by one plus cos theta के, तो फिर से हम लोग LHS ले लेंगे, तो हमें दिख रहा है, कि हमें RHS में sin theta और cos theta दिया हुआ है, लेकिन LHS में sin theta, cos theta है यह नहीं, इसलिए, हम लोग cos theta और cot theta को sin theta और cos theta में change करेंगे, ठीक, तो cos theta को, अगर sin theta में बदलें, तिये जाता है, one by sin theta, हम लोग जानते है, cot theta equal होता है, cos theta divided by sin theta के, अध्यान से देखिए, इन दोनों ही fractions में denominator सेम है, यानि इन दोनों fractions को हम लोग direct add कर सकते हैं, जैसे sin theta जागा नीचे और उपर क्या जागा, one minus cos theta, लेकिन अध्यान से देखिए, हमें यह proof नहीं करना था, हमें प्रूफ करना है, sin theta divided by one plus cos theta, तो हम लोग क्या करेंगे, उपर नीचे one plus cos theta से multiply करेंगे, यहाँ पर minus है, इसलिए plus से multiply किया है, तो ध्यान से देखिए, उपर a minus b, a plus b लिखा होगा है, तो क्या जागा, a square minus b square, क्योंकि a minus b, a plus b, a square minus b square के equal होता है, a square मतलब one का square, b square मतलब cos square theta, denominator क्या जागा, sin theta, multiply by one plus cos theta, one का square, one के equal होता है, अध्यान से देखिए, यह लिखा हुआ है, one minus cos square theta, one minus cos square theta के इसके equal होता है, sin square theta के, इसके जागा हम लोग sin square theta, लिख देखेंगे, divided by sin theta, multiply by one plus cos theta, अब यह sin theta, एक sin theta को cancel कर देगा, यानि क्या बचेगा, उपर sin theta, whole divided by, नीचे, one plus cos theta, और यही right hand side है, यानि RHS है, इसलिए हमारा proof complete होता है, आप लोग चाहें तो इसी question को RHS से भी solve दर सकते हैं, मतलब आप शुरुवात में RHS मान के चलें, और दिखा दें RHS, LHS के equal आ गया है, इस तरीके से भी इस question को solve कर सकते हैं, तो question number 8 में हमें proof करना है, कि cot theta minus cos theta divided by cot theta plus cos theta equal होगा, cos 1 theta minus 1 divided by cos 1 theta plus 1 के, तो हम लोग फिर से LHS ले लेंगे, तो LHS क्या है, cot theta minus cos theta divided by cot theta plus cos theta, आप लोग देख सकते हैं, RHS में कहीं cot theta नहीं है, तो हमें पहले cot theta हटाना होगा, यानि cot theta के देखे हम लोग लिखेंगे, cos theta divided by sin theta, फिर बीच में minus cos theta, ठीक, whole divided by cos theta by sin theta plus cos theta, अब ध्यान से देखिए, उपर वाले fraction में, यहाँ पे भी cos theta है, यहाँ पे भी cos theta है, इसका मतलब cos theta उपर वाले fraction में common आ रहा है, ठीक, तो उपर वाले fraction में हम लोग cos theta common ले लेंगे, ठीक, बचेगा क्या, इस cos theta by sin theta से हमने cos theta हटा लिया है इसका मतलब यहाँ पर बचेगा 1 by sin theta बीच में minus इस cos theta से cos theta अगर हटा लेंगे तो क्या बचेगा 1 whole divided by similarly नीचे वाले fraction में भी उपर cos theta है और यहाँ पर भी cos theta है यानि फिर से इधर cos theta common आ रहा है अब क्या बचेगा 1 by sin theta ठीक बीच में plus और इस cos theta से अगर cos theta अटाएंगे तो क्या बचेगा 1 ठीक यह cos theta यह cos theta अपस में cancel ही जाएंगे तो हमारे पास क्या बचेगा 1 by sin theta minus 1 divided by 1 by sin theta plus 1 हम लोग जानते हैं 1 by sin theta cos theta के एकवल होता है इसके जगा हम लोग cos theta लिख देंगे ठीक यहाँ पर minus 1 whole divided by इस 1 by sin theta के जगा हम लोग cos theta लिख देंगे ठीक plus 1 ठीक और यही हमारा ध्यान से देखिए RHS है ठीक hence proved तो 9th question में हमें proof करना है कि 10 theta minus sin theta divided by 10 theta plus sin theta equal होगा sec theta minus 1 divided by sec theta plus 1 के यह पिछले ही question के तरह similar है तो आप लोग चाहें तो वीडियो को pause करके इस question को try कर सकते हैं तो इसके रिम लोग क्या करते हैं पहले LHS लेते हैं तो आप लोग देख सकते हैं कि RHS में कहीं भी 10 theta नहीं है तो हमें पहले क्या करना होगा इस 10 theta को हटाना होगा हटाने का तरीका क्या है इस 10 theta के जगा हम लोग sin theta by cos theta लिख देंगे चलिए लिखते हैं sin theta by cos theta ठेक minus sin theta whole divided by 10 theta के जगा हम लोग के लिखना है sin theta plus sin theta by cos theta बीच में plus sin theta ठेक अब धान से देखिए उपर वाल एक्टम में sin theta common आ रहा है अब लोग sin theta common ले लेंगे तो क्या बचेगा 1 by cos theta क्योंकि इस sin theta by cos theta से हमने sin theta टालिया तो अब इस सी बात है 1 by cos theta बचेगा फिर बीच में minus इस sin theta से sin theta टालेंगे तो 1 बचेगा ठेक whole divided by similarly इस नीचे वाले fraction से भी हम लोग sin theta common ले सकते हैं तो sin theta common ले लेंगे तो क्या बचेगा 1 by cos theta बीच में plus और यह 1 sin theta से sin theta cancel जाएगा ठेक 1 by cos theta क्या आता है sec theta बीच में minus 1 whole divided by 1 by cos theta के जाएगा हम लोग फिर से sec theta लिख देंगे plus 1 जान से देखिए यही हमारा RHS है यानि हमारा proof complete हुआ तो 10th question में हमें proof करना है कि root over 1 plus sin theta divided by 1 minus sin theta plus root over 1 minus sin theta divided by 1 plus sin theta equal होगा 2 sec theta के इसके लिए हम लोग फिर से LHS ले देंगे तो हमने LHS ले लिया है हम लोग क्या करेंगे इन दोनों ही root को अलग-अलग rationalize करेंगे ठीक इस इस root में हम लोग उपर नीचे 1 plus sin theta से multiply करेंगे क्योंकि यहाँ पे minus है ठीक इस root में हम लोग 1 minus sin theta से उपर नीचे multiply करेंगे क्योंकि यहाँ पे plus है तो देखिए क्या होगा उपर क्या जाएगा 1 plus sin theta multiply by 1 plus sin theta that is 1 plus sin theta का whole square ठीक divided by a minus b a plus b तो क्या जाएगा a square minus b square b square क्या आता है sin square theta ठीक 1 का square मतलब 1 ही plus अब इस root को लोग simplify करेंगे 1 minus sin theta 1 minus sin theta क्या जाएगा 1 minus sin theta का whole square divided by a plus b a minus b तो आपिस 1 square यहनी 1 minus sin square theta अब ध्यान से देखिए यह उपर तो 1 plus sin theta का square ही रहेगा लेकिन नीचे 1 minus sin square theta cos square theta में बदा जाएगा फिर बीच में plus यह उपर 1 minus sin theta का whole square ही रहेगा लेकिन नीचे 1 minus sin square theta के जाएगा cos square theta आ जाएगा ठीक इस root से 1 plus sin theta बाहर आएगा divided by यहाँ पर 2 cos theta हैं तो 1 cos theta बाहर जाएगा ठीक बीच में plus इस root से उपर 1 minus sin theta बाहर आएगा और नीचे cos theta बाहर आएगा ध्यान से देखिए इन दोनों ही fractions में denominator seem है इनको यानि direct add कर सकते हैं तो क्या हैगा 1 plus sin theta यह वाला बीच में plus 1 minus sin theta sin theta से sin theta गैंसे लिए आएगा क्या बचाएगा 1 plus 1 that is 2 2 by cos theta 2 by cos theta को हम लोग लिख सकते हैं 2 multiply by 1 by cos theta ठीक 1 by cos theta sec theta के एक वाल होता है यानि इसके जगे हम लोग क्या लिख सकते हैं 2 sec theta यही आरचस है यानि हमारा proof complete हुआ तो आज की वीडियो में बस इतना ही अगले वीडियो में हम लोग इसी तरह के 10 और नए question solve करेंगे जिसका link description box में दिया हुआ है आप लोग चाहें तो उस वीडियो को जाकर देख सकते हैं